तो ये रहा अगला क्वेश्चन नंबर टेन, कर लेता हूं रेड। क्वेश्चन नंबर टेन को देखते हैं बेटा। लिखा था two adjacent sides of a parallelogram, एक पैरेललोग्राम बना लीजिए, रफ स्केच से आपको समझने और मुझे समझाने में मदद मिलेगी। Two i cap minus four j cap plus five k cap, ये एक साइड लिख लीजिए, ओ ए कह देते हैं इसको, इसको ओ बी कह देते हैं, ये ओ ए वेक्टर हो गया। और दूसरी साइड है i minus two j minus three k, ये आपका ओ बी हो गया। This is O B vector and this is O A vector, ये एडजेसेंट साइड है। अब कह रहा है कि find the two adjacent sides of the parallelogram है, this one this one, okay fantastic. Find the unit vector parallel to its diagonal. अब ये इस डायगोनल की बात कर रहा है जो इसके एडजेसेंट साइड से जा रही है, ठीक, अभी निकाल देते हैं। और also find its area, area भी निकालना, वो भी निकालेंगे। अब आप जानते हैं कि यहां पर ओ ए वेक्टर और A B C D, C तो लिखा ही नहीं तो सी लिख दो, काहे को सी को छोड़ना, बुरा मान जाएगा, ठीक नहीं। तो ओ ए, अब यहाँ ट्रायंगल लॉ लगाएं तो आप समझदार हैं, आप लिख सकते हैं कि जो ओ सी वेक्टर है वो ट्रायंगल लॉ के अनुसार, ये सब आप जानते हैं फिर भी मैं लिख दे रहा हूं, और O A vector plus A C vector, O S O C vector निकाल लेंगे और ओसी वेक्टर आने के बाद क्या कह रहा है, यूनिट वेक्टर, उसी से डिवाइड मार देंगे मैग्नीट्यूड से, आ जाएगा यूनिट डायरेक्शन में। खैर, तो ये रही ओ ए वेक्टर की बात। तो मैं सीधे ही जोड़ के लिख देता हूं, दोनों कॉपी पेस्ट आप कर लीजिएगा। इसको इसमें जो इस वेक्टर को इसमें जोड़ना है तो टू में से एक जोड़ा थ्री आई, माइनस चार में माइनस दो जोड़ा तो माइनस छः जे, फिर पांच में तीन माइनस तीन जोड़ा तो प्लस टू के। देखिए फटाफट हो गया पूरा, आप लिख के समझ सकते हैं। ये ओसी वेक्टर है। अब इसके मैग्नीट्यूड को निकाल लेते हैं बेटा, तो ये हो जाएगा अंडर रूट तीन का स्क्वायर नौ, छः का स्क्वायर छत्तीस, दो का स्क्वायर चार, तो ये हो गया रूट फोर्टी नाइन जहां तक, ये वैल्यू हो गई सेवन, आप समझ पा रहे होंगे। अब यूनिट वेक्टर चाहिए ओसी कैप, मतलब है ओसी वेक्टर को हम इसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दें। तो इसको थोड़ा मैं शिफ्ट कर लेता हूं जिससे आसानी से आपको दिखे। ये है उसी, इसको सेवन से डिवाइड कर दो, बात खत्म हो जाती है। तो three upon seven i cap minus six upon seven j cap plus two upon seven k cap, this is the answer. पहले वाले का जो उन्होंने पूछा था कि यूनिट वेक्टर चाहिए डायगोनल की डायरेक्शन में, तो ये डायगोनल की डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर आपने निकाल लिया। अब ये कह रहे हैं भाई एरिया भी बताओ, अरे बता देंगे भाई। तो एरिया के लिए आप जानते थे कि एरिया ऑफ पैरेललोग्राम जो होता था, यहां पर ओ ए और ओ बी लिख रखा है, तो ओ ए, मुझे ऐसा लिखना चाहिए कि एरिया ऑफ पैरेललोग्राम कौन सा, ओ ए सी, ओ ए सी बी, वो क्या हो जाएगा, इन दोनों का vector product O A cross O B का मैग्नीट्यूड, ये इसका एरिया आएगा। अब इसके क्रॉस के लिए देखिए, आप जब इन दोनों का क्रॉस लेंगे तो आप डिटर्मिनेंट फॉर्म में लिख सकते हैं। तो इसको लिखिए आई जे के और वैल्यू डाल देते हैं टू माइनस फोर फाइव, और अगले की वैल्यू हो गई वन माइनस टू और माइनस थ्री। अब इसी की वैल्यू निकालेंगे और इसका मैग्नीट्यूड जो होगा वो हमारा आंसर आ जाएगा। तो मैं इसको और ऊपर ले जाता हूं, तो यहां ध्यान दीजिएगा, ये मैग्नीट्यूड है, ये अभी हमारा क्रॉस प्रोडक्ट है, तो इसका हमको इसका हमको मॉडुलस चाहिए, मैग्नीट्यूड। खैर आप समझ पाए होंगे। तो इसको मैं निकालता हूं। अब यहां पर first row first column I cap पकड़ा, ये रो कॉलम घटा, माइनस तीन इंटू माइनस फोर तो आ गया बारह, माइनस करते हैं पांच into minus two minus ten, एक माइनस पहले से था तो आ गया प्लस टेन। बात पकड़ में आई होगी। माइनस जे कैप, उसके बाद रो और कॉलम खत्म, माइनस तीन इंटू दो minus six minus five plus K cap, और रो कॉलम माइनस दो इंटू दो यानी माइनस चार, और ये प्लस चार यानी इसकी छुट्टी। ठीक, तो ये इसका मैग्नीट्यूड चाहिए हमको, इसका हमें मैग्नीट्यूड चाहिए। थोड़ा सिंपल करके लिखते हैं। ये रहा ट्वेंटी टू आई, ये रहा प्लस का इलेवन जे, और वो हो गया शून्य। बात पकड़ में आ रही होगी आपके। इसका मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा, तो अंडर रूट ट्वेंटी टू का स्क्वायर प्लस इलेवन का स्क्वायर प्लस जीरो का स्क्वायर। ये बहुत आसान सी बात है, आप जान ही रहे हैं कि इसमें से मैं क्या करता हूं, इलेवन का स्क्वायर ले लो कॉमन, ठीक, तो ये क्या बचेगा, टू का स्क्वायर, बात पकड़ में आ रही होगी, प्लस वन, समझ तो पा रहे होगे ना, ये तो छुट्टी थी। ये देखिए यहां इलेवन बाहर ले लोगे तो इलेवन का स्क्वायर बाहर चला जाएगा, दो बचा, दो का स्क्वायर तो है ही, तो ये वैल्यू कितनी हो गई इलेवन, और बाहर कर दो रूट से, और अंदर हो गया चार एक पांच, तो eleven root eleven root five square units your answer. तो ये साहब पैरेललोग्राम का एरिया आ गया। ये क्या है, एरिया ऑफ जो हमारा गिवन पैरेललोग्राम था। इस तरह से ये आप सवाल कर सकते हैं, कोई परेशानी नहीं हो सकती है आपको। चलते हैं अगले सवाल पर।
अगला क्वेश्चन नंबर 11 है। This is absolutely very very easy question. Show that the direction cosines of a vector equally inclined to the axis O X O Y O Z. देखिए ये जो हमारी एक्सेस, ये सवाल बहुत बार कर चुके हैं हम लोग, फिर भी ये रहा ओ एक्स, ये रहा ओ वाई और ये रहा ओ जेड। कोई वेक्टर है जो मैं कलर चेंज कर लेता हूं, जो साहब इस तरीके से है, जो इक्वली यानी अल्फा एंगल, बीटा एंगल और गामा एंगल सबके बराबर है, यानी अल्फा बीटा गामा इक्वल है, यही इसका मतलब है। अब ये बराबर है तो इसका कॉस अल्फा, कॉस बीटा और कॉस गामा भी बराबर है, यानी एल एम एन इसके इक्वल है। आप जानते हैं कि डायरेक्शन कोसाइंस में एक रिलेशनशिप होती है L square plus M square N square is equal to one. ये रिलेशनशिप हमको मालूम है, होती ही है। अब इसी में वैल्यू पुट कर देते हैं। एल की जगह कॉस स्क्वायर अल्फा, एम की जगह कॉस स्क्वायर बीटा और इसकी जगह कॉस स्क्वायर गामा, और ये वैल्यू कितनी होनी चाहिए, वन के बराबर। अब इक्वली इक्वली इंक्लाइंड है, अल्फा बीटा गामा बराबर है, तो ये हो गया cos square alpha, cos square alpha, क्योंकि बीटा अल्फा बराबर है, यहां भी ये अल्फा बीटा गामा सब बराबर है, तो अल्फा बराबर one, three cos square alpha is equal to one, cos square alpha is equal to one by three, और इससे कॉस अल्फा की वैल्यू आ जाती है plus minus one upon root three. ये देखिए, तो कॉस अल्फा की वैल्यू होती है plus minus root three, one upon root three. उन्होंने कहा था शो करिए, इनमें से एक पार्ट है देखिए वन अपॉन रूट थ्री, तो उसके जो डायरेक्शन कोसाइंस हैं वो बेसिकली हमारे one upon root three, one upon root three और वन अपॉन रूट थ्री आएंगे। नॉर्मली किताब में पॉजिटिव लेके चले हैं, बाकी निगेटिव भी होंगे तो भी इक्वली इंक्लिनेशन ही मिलेगा। बस ये अलग बात है कि वो निगेटिव साइड से मिल जाएगा। निगेटिव साइड मिलने का मतलब डायग्राम में दिखा देता हूं आपको, मैंने अच्छे से पहले बताया भी था कि यहां पर वन अपॉन रूट थ्री तो आप समझ गए। दूसरी चर्चा मैं कर रहा था कि यहां पर ये जो लाइन आपने बनाई उसको अगर पीछे बढ़ाएंगे ऐसे नीचे थ्री डी सोचिए, अगर ये अल्फा है तो ये एंगल कितना हो जाएगा 180 eighty minus alpha, pi minus alpha. और कॉस पाई माइनस अल्फा क्या होता है आप मुझसे अच्छा जानते हैं, ये वैल्यू होती है माइनस कॉस अल्फा, इस वजह से ये माइनस वैल्यू मिलती है। इसी तरह सबके लिए लागू हो जाता है ये, ठीक भाई। एक एंगल बीटा है तो उसके पीछे वाला एंगल कितना होगा, पाई माइनस बीटा है तो स्ट्रेट लाइन। बात पकड़ में आ रही होगी आपको, तो बहुत अच्छी तरह ये समझ लीजिए, डायरेक्शन कोसाइंस प्लस माइनस दोनों होते हैं। इस सवाल में प्लस बोला है क्योंकि नॉर्मली बुक में पॉजिटिव एक्सेस वाला ही एंगल, एक्यूट एंगल ही ट्रीट किया है, इस वजह से आंसर आ जाता है। चलते चलिए करते हैं अगला सवाल। तो बच्चों करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, बहुत ही आसान सवाल लेकिन ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखते हैं हम लोग ये वेरी इंपॉर्टेंट भी लिख देता हूं जिससे आपको अंदाजा रहे कि भाई इन सवालों को समझना थोड़ा जरूरी रहेगा। तो ए एक वेक्टर है, बी दूसरा वेक्टर, सी तीसरा vector. Find a vector D which is perpendicular to both A and B. तो ए एंड बी के दोनों के परपेंडिकुलर एक वेक्टर चाहिए। तो सबसे बढ़िया तरीका क्या होता है कि हम ए क्रॉस बी निकाल लें, क्योंकि ये जो वेक्टर देता है वो इन दोनों के परपेंडिकुलर देता है। चलिए साहब पहले निकालते हैं, फिर आगे की चर्चा करेंगे। साथ में एक कंडीशन और है कि सी डॉट डी की वैल्यू 15 है। तो देखते हैं हम लोग कि क्या हमारा डी वेक्टर आने वाला है। तो ए क्रॉस बी निकाला, I cap, J cap, K cap, और ए का वैल्यू लिखा वन फोर टू, और यहां आ गई value three minus two and seven. अब यहां वैल्यू निकाल लीजिए, आई कैप रो कॉलम गया, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट और प्लस फोर, फिर minus J cap, J row column गया, सेवन वन जा सेवन माइनस सिक्स, प्लस रहा बेटा के कैप, आप देख पा रहे हैं, और रो और कॉलम चला गया तो minus two and minus twelve, ये वैल्यू आ गई। यानी हमारा ए क्रॉस बी जो आया वो आया साहब थर्टी टू आई, और यहां वैल्यू मिली माइनस जे कैप, और यहां मिला देखिए माइनस फोर्टीन के कैप। अब हमारा ये जो वेक्टर है ना, ये ए बी दोनों के परपेंडिकुलर है और उसी डायरेक्शन में डी वेक्टर है, तो डी वेक्टर इसकी कोलिनियर वेक्टर होगा। तो मैं आसानी से लिख सकता हूं D vector is equal to lambda into A cross B. फिर से इस बात को पकड़ने की कोशिश कीजिए भाई, ए क्रॉस बी जो हमें वेक्टर मिला है वो ए और बी दोनों के परपेंडिकुलर है। फोटो बनाऊं, ए और सपोज करिए यहां बी इस प्लेन में, तो हमारा जो ये ए क्रॉस बी मिलता है वो इस डायरेक्शन में परपेंडिकुलर मिला साहब। अब इसी डायरेक्शन में डी है तो इसी के कोलिनियर तो होगा, तो लेमडा से मल्टीप्लाई करके लिख लिया हमने, बड़ी अच्छी बात, डी पता चल चुका है। अब डी पता चल चुका है तो अब मैं सी डॉट डी भी जीरो यहां लिख लेता हूं, जिससे हमें खिसकाना ना पड़े बार बार और अपनी बात हम कह पाए। तो यहां ये ठीक है, तो मुझे इसको थोड़ा ऊपर ले जाना होगा। अब यहां पर देखिए ये जो डी वेक्टर रहा, लेमडा से इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो मैं इसको लिख देता हूं thirty two lambda I cap minus lambda J cap minus fourteen lambda K cap, ये डी वेक्टर है। C dot D is equal to fifteen है। सी वेक्टर तो मैंने लिखा ही नहीं था, वापस जाना ही पड़ेगा। और सी वेक्टर था, मैं यहां कहीं लिख लेता हूं जिससे कि सी वेक्टर हमारे पास है Two i cap minus j cap plus four k cap. तो ये साहब इसको मैं ऐसे लेके जाता हूं, यहां तक तो पहुंच ही जाऊंगा। अब ये सी डॉट डी इसका कंडीशन का इस्तेमाल करेंगे, तो C dot D is equal to fifteen. C कहाँ है? सी है ये, तो two i minus j cap plus four k और डॉट प्रोडक्ट ले लिया डी का, तो thirty two lambda i cap minus lambda j cap minus fourteen lambda k cap, और इसकी वैल्यू अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन है वन। तो बच्चों देखिए यहाँ पर वन ना होके फिफ्टीन है, और इस वैल्यू को मैं फिफ्टीन करता हूँ, वन के आगे लिख देता फाइव तो भी ठीक था, फिफ्टीन। अब इसका डॉट प्रोडक्ट निकालते हैं, मल्टीप्लाई किया आपने तो आ गया साहब टू इंटू थर्टी टू यानी सिक्सटी फोर लेमडा, फिर माइनस का हो गया प्लस लेमडा, और यहाँ दिया आपने तो आ गया माइनस फोर्टीन फोर यानी फिफ्टी सिक्स लेमडा। ये वैल्यू फिफ्टीन के बराबर है, देखते हैं कितना आता है। ये हो जाएगा सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव में आप फिफ्टी सिक्स घटाएंगे तो नाइन लेमडा बचेगा इज इक्वल टू फिफ्टीन। तो लेमडा की वैल्यू क्या आ गई भाई, तीन से डिवाइड हो रहा है तो फाइव बाई थ्री, ये लेमडा की वैल्यू आ गई। इस लेमडा की वैल्यू को ये जो डी है इसमें मैं पुट कर देता हूं और आंसर आने वाला है। ये लेमडा की वैल्यू आप इसके अंदर डाल दीजिए डी में और आंसर ले लीजिए। तो वैल्यू क्या रही, लेमडा को बाहर कर लेता हूं तो five by three thirty two i cap minus j cap minus fourteen k cap. और अगर आप चाहें जैसे आंसर में दिया है तो आप इसको इस तरह भी लिख सकते हैं, फाइव को रहने अंदर मल्टीप्लाई कर लीजिए वन बाई थ्री। वैसे ये बेहतर है, लेकिन NCERT में जो आंसर दिया है उससे मैं मैच करना चाहता हूं जिससे आपको तकलीफ ना हो। तो 160 आई माइनस फाइव जे और ये हो गया साहब माइनस सेवेंटी के, और ये आपका आंसर मैच कर जाता है, इससे बच्चों को घबराहट ना हो इसलिए ऐसा कर रहे हैं, वरना ये पहले वाला आंसर ज़्यादा इजी वे में लिखा गया है। तो ये one by three one sixty i minus five j cap minus seventy k cap, इस तरह सवाल हो सकता है। बहुत आसान सवाल। अगले सवाल पे चलते हैं हम लोग। तो अगला क्वेश्चन रहा बेटा क्वेश्चन नंबर थर्टीन, इसको देखते हैं। The scalar product of the vector i plus j plus k with a unit vector, ध्यान रखिएगा, along the sum of the vectors, इसका इसके sum is equal to one। कई कंडीशन दी है, ध्यान से नोट करते जाइए। Find the value of lambda, ठीक है साहब। तो इन्होंने क्या बोला है, कि the scalar product of the vector this one with a unit vector along the sum. तो पहले इनका सम निकालो, तो इनका सम, इसको मैं ए वेक्टर बोल देता हूं, इसको बी वेक्टर बोल देता हूं, इस वाले को मैं बोल दूंगा सी वेक्टर। अभी ऊपर वाले को लिखने में आसानी है, तो ए प्लस बी कर लो, इनका सम की बात की गई है, तो ये इनका सम हो गया two plus lambda i cap plus four plus two यानी सिक्स, चार और दो छः जे और माइनस टू के, ये तो हो गया साहब सम। लेकिन बोल रहा था कि यूनिट वेक्टर, इसके यूनिट वेक्टर सम के, तो इसका यूनिट वेक्टर क्या हो जाएगा, ए प्लस बी का अगर मैं यूनिट वेक्टर लिखना चाहूं तो ए प्लस बी को इसके मैग्नीट्यूड से मुझे डिवाइड करना होगा, तो इसका मैग्नीट्यूड निकालना पड़ेगा। मैं सीधे लिख देता हूं इसी के नीचे, खैर तो ये वैल्यू रही two plus lambda i cap plus six j cap minus two k cap, और इसका जो मैग्नीट्यूड रहा वो इसका स्क्वायर टू प्लस लेमडा का स्क्वायर प्लस सिक्स का स्क्वायर यानी थर्टी सिक्स और दो का स्क्वायर यानी चार, ये हो गया यूनिट वेक्टर। तो सी वेक्टर का स्केलर प्रोडक्ट, सी वेक्टर का dot product A plus B vector के साथ क्या वैल्यू देता है, इतना इज इक्वल टू वन, एक के बराबर है, ये देखिए equal to one. Lambda value find करनी कंडीशन है हमारे सामने। अब कंडीशन है तो इस कंडीशन को लिखते हैं i plus j plus k dot, ये पूरा वेक्टर जो लिखा हुआ है two plus lambda i plus six j minus two k cap upon two plus lambda का स्क्वायर प्लस फोर्टी, ये छत्तीस और चार मिलके चालीस, और इसकी वैल्यू कितनी है, एक के बराबर अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। अब इसको मैं सॉल्व कर देता हूं, बहुत आसानी से सॉल्व हो जाएगा। आप जानते हैं जब नीचे तो कांस्टेंट टर्म है, ऊपर जब आप मल्टीप्लाई डॉट प्रोडक्ट लेंगे तो आई का आई से मिलेगा, तो टू प्लस लेमडा मिलेगा देखिए, फिर जे का जे से तो प्लस सिक्स, के का के से माइनस टू, इसको इधर ले जाओ तो अंडर रूट में आ गया टू प्लस लेमडा का स्क्वायर प्लस फोर्टी। ठीक है साहब, आगे देखते हैं क्या आता है। ये दो और दो तो निपट गए, लेमडा प्लस सिक्स आ गया, बोथ साइड स्क्वायर कर देते हैं, तो ये बची टू प्लस लेमडा का स्क्वायर प्लस फोर्टी। समझ पा रहे होंगे, बहुत आसान है। ये रहा lambda square thirty six plus twelve lambda, A plus B का होल स्क्वायर से ओपन कर दिया है, ये भी ओपन कर दीजिए साहब, तो four plus lambda square plus फोर लैम्डा प्लस फोर्टी, बिल्कुल बराबर। अब देखते हैं क्या क्या वैल्यू आने वाली है। तो लैम्डा स्क्वायर तो साहब ये कैंसिल आउट हो गया, यहाँ बचा twelve lambda plus thirty six, यहाँ बचा four lambda plus forty four. तो फोर लैम्डा इधर लाओगे तो एट लैम्डा बचेगा और चौवालीस में छत्तीस घटाओगे तो एट बचेगा। तो लैम्डा की वैल्यू कितनी आ गई, वन, और यही आपका आंसर है। देखिए कोई परेशानी नहीं है, अगर आप थोड़ा सा प्रैक्टिस किए हैं, बातों को समझे हैं, तो एक सवाल भी गलत नहीं हो सकता। चलते हैं अगले सवाल पर। तो अगला सवाल है आपके सामने क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। ये भी देखिए आसान है, लेकिन ऐसे सवाल एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। If A B C are mutually perpendicular vectors, एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं और इनका मैग्नीट्यूड भी इक्वल है, इनका मैग्नीट्यूड भी इक्वल है, ये इक्वल लिखा हुआ है। Show that the vectors A plus B plus C is equally inclined to A B C vectors. बहुत अच्छी बात है। तो जो कंडीशन है वहां पर दिया है कि वेक्टर ए का, वेक्टर बी का और वेक्टर सी का मैग्नीट्यूड इक्वल है, सेम है। तो आप इसको कुछ कह दीजिए, सपोज करिए हम ए बोल देते हैं, जब जरूरत पड़ेगी, सेम है मतलब समझ पाए आप। अब इसके बाद म्यूचुअली परपेंडिकुलर है तो ए डॉट बी या बी डॉट सी या ए डॉट सी, इन सबकी वैल्यू कितनी है, जीरो। म्यूचुअली परपेंडिकुलर vectors हैं इसलिए ये अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन है। ये दो चीजें आपको दे रखी हैं। अब आपको शो करना है कि A plus B plus C A से, बी से और सी से इक्वली इंक्लाइंड है। आप जानते हैं कि अगर हमें एंगल निकालना हो, सपोज करिए ए से जो इंक्लिनेशन है अल्फा है, बी से मैं बीटा मान लेता हूं और सी से गामा मान लेता हूं। तो इनका डॉट प्रोडक्ट के हिसाब से जब आप लिखेंगे कॉस अल्फा, तो आप लिख सकते हैं A plus B plus C dot A vector और इनका magnitude A plus B plus C का मैग्नीट्यूड और ए का मैग्नीट्यूड, यही तो होता है डॉट प्रोडक्ट के हिसाब से एंगल निकालना। और ये तीनों के लिए निकालेंगे और अगर बराबर आ जाए तो क्या कहना, ठीक है साहब। अब यहां पर आप देख रहे हैं A dot A plus A dot, मैं लिख देता हूं A dot A plus A B dot B dot A लिख दूं, नहीं कोई बच्चा सोचे कि B dot A commutative law follow करता है, कोई टेंशन नहीं है। सी डॉट ए और नीचे जो A plus B plus C लिखा है इसका मैग्नीट्यूड और ये ए लिखा है, इसका मैग्नीट्यूड ए को मैं ए लिख देना चाह रहा हूं जैसे ऊपर माना था। अब यहां देखिए तो ये दोनों टर्म तो जीरो होगा क्योंकि म्यूचुअली परपेंडिकुलर है। आप जानते हैं कि dot product commutative law follow करता है, यानी ए डॉट बी की वैल्यू बी डॉट ए के बराबर होती है। तो अगर ये जीरो है तो ये भी जीरो है, बात समझ में आई होगी। तो ये हिस्सा हो जाएगा जीरो, ये हिस्सा हो जाएगा जीरो। क्या हाथ क्या लगेगा, ये बचेगा ए डॉट ए का मतलब क्या होता है, फिर से याद दिला दूं, ए डॉट ए का मतलब होता है ए ए कॉस जीरो, यानी ए के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर। तो ए के मैग्नीट्यूड सबके मैग्नीट्यूड बराबर है, तो इसको मैं सीधे ए स्क्वायर लिख देता हूं। तो ये रहा ए स्क्वायर, समझ पा रहे होंगे, और इसके वैल्यू से आप मार देंगे डिवाइड। आप समझ पा रहे हैं या मैं पूरी बात ऐसे ही लेके चलूं? मैं ऐसे ही लेके चलता हूं, किसी बच्चे को किसी तरह का कंफ्यूजन के रिस्क को नहीं लेना चाहता मैं। तो ये रहा स्क्वायर और ये रहा ए बी और सी और ये रहा ए। अब ये वैल्यू उससे काट दोगे तो बचेगा ए का magnitude upon A plus B plus C. ठीक है, पहले वाले का निकाल लिया। अब अगले का मैं निकालता हूं जहां कॉस बीटा का जिक्र होने वाला है। कलर चेंज कर लेते हैं। कॉस बीटा के केस में आप डॉट प्रोडक्ट लेंगे A plus B plus C dot B का, और यहां आ जाएगा A plus B plus C और मॉडुलस मैग्नीट्यूड ऑफ बी। इसको निकालोगे तो A dot B plus B dot B plus C dot B upon A plus B plus C और बी का मैग्नीट्यूड। ये वैल्यू जीरो, ये value zero according to question, ये वैल्यू क्या बन जाएगी, बी का square upon A plus B plus C और बी का मैग्नीट्यूड। इससे काटोगे तो ये वैल्यू आ जाएगी बी का magnitude upon A plus B plus C. अब ये देखिए, ये यहां पर ए और मैग्नीट्यूड दोनों के बराबर हैं, तो बोथ आर इक्वल ना भाई। यहां पर आपने ये चर्चा की थी कि ए और बी बराबर, अभी सी की बात करूंगा तो उस हिसाब से ये और ये बराबर है, ये दोनों बराबर हैं, तो कॉस बीटा और कॉस अल्फा बराबर है। अगर कॉस अल्फा और कॉस बीटा बराबर है तो इसका मतलब क्या है, अल्फा बीटा बराबर है। अभी गामा की बात करनी है, चलिए दिखा इसलिए दिया क्योंकि स्क्रीन शिफ्ट करनी थी। अब कॉस गामा की बात करेंगे तो A plus B plus C dot C upon A plus B plus C and magnitude of C. यहां बात करोगे तो A dot C plus B dot C plus C dot C upon A B C magnitude of C. ये वैल्यू जीरो हो गई, ये वैल्यू जीरो हो गई, क्या आंसर मिला? ये बचा सी का square upon A B C और सी का मैग्नीट्यूड, ये मैग्नीट्यूड इसके स्क्वायर से कट गया, ये वैल्यू रही सी अपॉन ए बी और सी। अब आप ये जान ही रहे थे कि मैग्नीट्यूड ए बी सी का बराबर है, ए बी सी का क्वेश्चन में दिया था, तो ये भी वैल्यू अपने ऊपर वाले से बराबर हो जाएगी, तो कॉस गामा भी इसके बराबर हो जाएगा। Hence alpha beta gamma both are equal. इसका क्लियर कट मतलब क्या हो गया कि ये इक्वली इंक्लाइंड है। जो सवाल शुरू हुआ था कि शो कीजिए इन इक्वली इंक्लाइंड है, वो आपने शो कर दिया कि ये इक्वली, ये एंगल बराबर है तो ये इक्वली इंक्लाइंड है। इस तरह से सवाल कर सकते हैं आप। तो बच्चों करते हैं क्वेश्चन नंबर 15। तो 15 को देखते हैं। ये यहाँ पर देखिए टाइपिंग एरर थी तो मैंने ठीक कर दिया है। A plus B dot A plus B का डॉट प्रोडक्ट लिया हुआ है, तो ए का मैग्नीट्यूड का स्क्वायर प्लस बी के मैग्नीट्यूड का square if and only if A and B are perpendicular, जहां पर दोनों के दोनों दे रखे हैं कि नल vectors नहीं है। बड़ा आसान सवाल है, देखिए मैं लिख के दिखाता हूं, ऐसे सवाल एग्जामिनेशन में जरूर मिलेंगे आपको। ए प्लस बी का ए प्लस बी से डॉट प्रोडक्ट लेते हैं हम लोग, और ये इन्होंने बोला है ये मैग्नीट्यूड का स्क्वायर और बी के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर। तो यहां पर देखिए डॉट प्रोडक्ट डिस्ट्रीब्यूटिव और एडिशन रहता है। डॉट प्रोडक्ट तो A dot A plus A dot B plus B dot A plus B dot B, और ये वैल्यू हो गई ए का स्क्वायर मैग्नीट्यूड का और ये दूसरे का भाई, ठीक है। ए डॉट ए का मतलब होता है मैग्नीट्यूड का square, A dot B, B dot A एक ही चीज है, तो टू ए डॉट बी लिखा जा सकता है, कम्यूटेटिव लॉ फॉलो करते हैं, और ये रहा बी का मैग्नीट्यूड का स्क्वायर। अब आप समझदार हैं, इसके जो मैग्नीट्यूड्स हैं वो आपस में देखिए कैंसिल हो गए, तो यहां से रिजल्ट क्या मिला, two A dot B is equal to zero. इसका क्लियर कट मतलब है A dot B is equal to zero. आप जानते हैं ए डॉट बी जीरो कब होते हैं, ये तब हो सकते हैं या तो हमारा जो वेक्टर ए है वो नल वेक्टर हो, या वेक्टर बी नल वेक्टर हो, या फिर ए वेक्टर परपेंडिकुलर हो बी वेक्टर के लिए। इस कंडीशन को क्वेश्चन ने पहले ही रिजेक्ट कर दिया है, तो यही कंडीशन बची रह गई। अब आप आसानी से कह सकते हैं hence A vector is perpendicular to B, और लिख दीजिए बिकॉज ये, ये स्टेटमेंट यहां लिख दीजिए, लिखने की इच्छा है तो, कि A vector is not equal to zero, B vector is also not equal to zero, थोड़ा और स्टेटमेंट स्ट्रांग हो जाता है। तो इस तरह से क्वेश्चन कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 बहुत आसान है, लेकिन ऐसे सवाल एग्जामिनेशन में पूछे जाएंगे आपसे। चलिए अगला, अगले की चर्चा करते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 की ये एमसीक्यू है। अब ऐसे एमसीक्यू भी देखिए कितने सरल रहते हैं। Theta is the angle between two vectors A and B, then A dot B is greater than zero only when. अब देखिए कितना सरल है, A dot B greater than equal to zero कह रहा है। अब ये डॉट प्रोडक्ट क्या होता है, ए बी का magnitude cos theta is greater than equal to zero, ये तो मैग्नीट्यूड है वैसे ही ग्रेटर देन जीरो रहते हैं, तो इसका मतलब क्या हो गया कि कॉस थीटा की वैल्यू जीरो से बड़ी होनी चाहिए। अब जीरो से बड़ी होने का मतलब क्या है कि पॉजिटिव वैल्यू, तो पॉजिटिव वैल्यू तो एक्यूट एंगल में मिलती है, इसका मतलब थीटा कहां से कहां तक चला गया साहब, तो थीटा चला गया आपका देखिए जीरो से लेकर पाई बाई टू में, क्योंकि थीटा कहां से कहां तक हो सकता था बाई डेफिनेशन, ये यहां तक हो सकता था बाई डेफिनेशन। भाई बाई डेफिनेशन का मतलब क्या है, ए डॉट बी जब आप लिखते थे, याद दिला दूं भूल जाते हो तुम लोग, ए बी कॉस थीटा, तो यहां पर थीटा की वैल्यू ये हो सकती थी, ये बाई डेफिनेशन बोल रहा हूं। अब यहां पर अगर ये पाई बाई टू से बड़ा हो जाएगा तो कॉस थीटा निगेटिव हो जाएगा, समझिए पाई बाई टू से पाई में चला जाएगा तो कॉस थीटा निगेटिव हो जाएगा, तो हो नहीं सकता, ग्रेटर देन जीरो है, तो ये वाले option number B is correct, B option इसका सही जवाब है। और कैसे है मैंने आपको बता दिया। चलते हैं अगले एमसीक्यू की तरफ, क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं ये अपने से क्या चाहते हैं। Let A and B be two unit vectors, ये दोनों यूनिट vectors, देखिए ये कीवर्ड्स हैं, यूनिट वेक्टर मतलब दोनों का जो मैग्नीट्यूड है साहब वो वन के बराबर है, and theta is the angle between them, then A plus B is a unit vector if. अच्छा ये कह रहे हैं कि ए प्लस बी जो है यूनिट वेक्टर हो तो इसका जो मॉडुलस, मैग्नीट्यूड है वो वन के बराबर होना चाहिए, तभी तो यूनिट वेक्टर कहलाएगा। अब इस सिचुएशन के हिसाब से मैं क्या कर देता हूं, दोनों तरफ बच्चों कर दो स्क्वायर, वन का स्क्वायर तो वन ही रहता है, ठीक। अब इसको लिख सकते हैं, देखिए चलाकी क्या कर रहे हैं, A plus B dot A plus B, भाई हम जानते हैं पहचानते हैं इसको, इसी से हम निकाल लेंगे कहानी। अब देखिए ए डॉट ए, ये वैल्यू आप जानते ही हैं, A dot A plus A dot B plus B dot A plus B dot B is equal to one. थोड़ा सा ऊपर शिफ्ट करेंगे, ए डॉट ए का मतलब है इसके मैग्नीट्यूड का square, A dot B B dot A एक ही चीज होती है, टू ए डॉट बी हो गया।
इसके मैग्नीट्यूड का स्क्वायर is equal to one. अब ये दे रखा था यूनिट वेक्टर से, यहां से पहचानो तो ये वैल्यू हुई वन का square, two A dot B, और आगे क्या है, अभी इसको, इसको भी तोड़ के लिख लो क्योंकि हमें तो वैल्यू चाहिए ना, एंगल चाहिए, तो इसको लिख दो A B cos theta plus फिर वन का स्क्वायर बराबर वन। बात पकड़ में आ रही होगी आपको। अब आगे लेके चलते हैं साहब, तो यहां पर देखिए ये वैल्यू रही वन प्लस टू, ये दोनों वन वन है, कॉस थीटा प्लस वन बराबर वन, तो वन वन गया माइनस वन हो गया, तो ये रहा टू कॉस थीटा बराबर माइनस वन, तो कॉस थीटा कितना हो गया माइनस वन बाई टू। अब हम जानते हैं कि जो थीटा की वैल्यू है वो जीरो और पाई के बीच ही लेनी है हमको, ये हम पहचान रहे हैं। ये एंगल कितना माइनस में है, तो ये हो गया माइनस ये टू पाई बाई थ्री, मतलब एंगल हो गया 120 डिग्री। यहां पर 120 डिग्री कॉस 120 डिग्री की वैल्यू माइनस हाफ होती है। अब ये देखिए कौन सा ऑप्शन है टू पाई बाई थ्री का, तो टू पाई बाई थ्री का ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी, तो इसका डी ऑप्शन इज करेक्ट. बड़े आसानी से आप इसको कह सकते हैं, समझ में आपको आया ही पूरा मैंने करके दिखाया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ, बिल्कुल आराम से करिए। The value of I dot, और ऐसे वैसे लिखा हुआ है, देखिए कितना आसान, आई लिखा डॉट लिखा। अब जे क्रॉस ए क्या होता है आप जानते ही हैं, जो सर्किल बनाते थे यहां लिखते थे आई कैप जे कैप और सपोज करिए यहां के कैप, तो ये इस तरह से सर्किल बनाते हैं, आई क्रॉस जे को के, और इसी तरीके से चलता है। अब यहां लिखा जे क्रॉस के, तो जे क्रॉस के क्या हो गया आई कैप, फिर जे लिखा डॉट लिखा आई क्रॉस के, तो आई क्रॉस के ये वैल्यू देखिए क्या दे देगा आपको, दे देगा minus J, minus J, I J I cross K अगर लिखा हुआ है, एक बार चेक करूंगा वैसे मैं, और ये रही वैल्यू के, और आई क्रॉस जे, तो आई क्रॉस जे हो जाएगा फिर से K cap. Let me check this, ऐसा लगता है कि शायद टाइपिंग एरर है इसमें, तो एटीन्थ क्वेश्चन में नहीं, ये ठीक लिखा हुआ आई क्रॉस के ही है। अब यहां पर देखिए वैल्यू क्या आ जाती है, कई बुक में ये के क्रॉस शायद कुछ और भी वैल्यू लिखी हुई है, शायद आई क्रॉस के है ये, कई जगह शायद के क्रॉस आई लिखी हुई है, तो वो भी आप देख सकते हैं, यहाँ चेक कर लीजिए, इसको ध्यान रखिएगा। अब ये हो गया के कैप इंटू के कैप, ये डॉट प्रोडक्ट है।
आप जानते हैं I cap into I cap क्या हो जाता है, वन, और j into J minus one, फिर ये वन। अब इन तीनों को निपटाएंगे तो वैल्यू मिल जाएगी वन। तो option number C is correct, ये ऑप्शन आपका सी करेक्ट होगा। और कुछ बुक्स के अंदर यहां पर आपका लिखा है जे क्रॉस के क्रॉस आई, ध्यान रखिएगा बेटा, उस सिचुएशन में क्या होगा, उस सिचुएशन में माइनस की जगह प्लस होगा और आंसर आ जाएगा one plus one plus one that is three. तो जस्ट कीप इन माइंड, यहां है आई क्रॉस के, आई क्रॉस के का मतलब हो जाता है माइनस जे कैप। इस तरीके से आप बात समझिएगा। तो बच्चों चलते हैं अगले सवाल पर। तो ये रहा question number 19 which is the last question of the exercise. बहुत आराम से इसको भी करेंगे। If theta is the angle between any two vectors A and B, then ये कंडीशन दे रखी है when theta is equal to, अच्छा भाई तो यहां पर लिखा हुआ है ए डॉट प्रोडक्ट का मैग्नीट्यूड और ए क्रॉस बी का साहब मैग्नीट्यूड। तो इसका मैग्नीट्यूड क्या होता है, इसका मैग्नीट्यूड होता है ए बी कॉस थीटा। इसका मैग्नीट्यूड क्या होता है, ए बी साइन थीटा। तो ये ए बी ए बी तो निपट गए और यहां वैल्यू आ गई cos theta is equal to sine theta, या आप कह सकते हो sine theta upon cos theta is equal to one. इससे वैल्यू हो गई tan theta is equal to one और थीटा हो गया 45 डिग्री। तो इसका आंसर होना चाहिए थीटा 45 डिग्री और option number B is correct. तो B is the option that is the correct answer. तो इस तरह से ये एक्सरसाइज हम लोगों ने खत्म कर दी, पूरा चैप्टर ही खत्म हो गया। एक एक छोटी छोटी बातों को जबरदस्त एक्सप्लेनेशन करने की कोशिश की है, सुपर एक्सप्लेनेशन। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियोस आपको बहुत अच्छे स्ट्रॉन्ग कॉन्सेप्ट क्लियरिटी देके जा रहे होंगे। Thank you very much, wish you all the best.